तो भाइयों, अगर आप नया स्मार्टफोन लेने के बारे में सोच रहे हो तो दिल थाम के बैठो दोस्तों, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको 10 से 12 नया स्मार्टफोन के बारे में बताने वाला हूं। और जो मार्केट में आने वाला ना, ये सारे स्मार्टफोन आग लगाने वाला है, मतलब काफी किलर फोन होने वाला है। मुझे उम्मीद है इनमें से कोई भी एक फोन आपके लिए भी बेस्ट हो सकता है, इसलिए आज की इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखो। वीडियो स्टार्ट करते हैं, लाइक का टारगेट 500 रखते हैं, आई होप आप कंप्लीट करवा दोगे। स्टार्ट करते हैं हम लोग लेजेंडरी स्मार्टफोन आईक्यू से। आईक्यू भाई Z7i के नाम से एक स्मार्टफोन को ऑफिशियली भाई चाइना पे लॉन्च किया है। अब ये जो फोन जिस प्राइस में लॉन्च किया है ना भाई, 11000 के आसपास एक जबरदस्त चिपसेट के साथ लॉन्च किया गया है। अगर ये फोन मार्केट में आता है इंडियन मार्केट में तो भाई आग लगा देगा, क्योंकि यहाँ पर MediaTek Dimensity 6020 चिपसेट दिया गया है, जो कि एक नया चिपसेट है, बट ये बहुत ही पावरफुल चिपसेट है। और यहाँ पर दोस्तों डिस्प्ले उतना कुछ खास नहीं है, एच डी प्लस रेजोल्यूशन डिस्प्ले है। साथ में दोस्तों पांच हज़ार एम एच बैटरी है, साथ में आपको यहाँ पर तेरह मेगापिक्सल का कैमरा वगैरह देखने को मिलता है। तो ओवरऑल यहाँ पर मतलब अदर जो फीचर्स है उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन यहाँ पर गेमिंग के मामले में चिपसेट काफी तगड़ा दिया है। ग्यारह हजार के आसपास लॉन्च हुआ है। देखते हैं ये इंडिया पे आता है या फिर नहीं, अगर आता है तो मैं आपको आगे अपडेट दे दूंगा। नेक्स्ट फोन की बात करें गाइस तो यहाँ पर आपको ओप्पो की तरफ से एक धमाका smartphone, flagship smartphone Oppo Find X six Pro का जो लाइव फोटो है दोस्तों वो आप देख सकते हैं, वो निकल के आ चुका है लीक्स होके। और ये फोन भाई काफी किलर फोन होता है एक्स फाइंड सीरीज पोको का। अब देखते हैं कब तक आता है मार्केट में, लेकिन फ्लैगशिप लेवल का आपको फीचर्स भी मिलने वाला है। अब बेसिकली यहाँ पर डिजाइन आपको कैसा लगा इस फोन का आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। नेक्स्ट फोन की बात करें गाइस तो यहाँ पर आपको रेडमी का नोट 12 सीरीज की बात कर रहा हूं दोस्तों। रेडमी नोट 12s करके नया स्मार्टफोन बहुत ही जल्द मार्केट में देखने को मिलेगा। जैसे कि रेडमी नोट 11s या फिर 10s आया था, वैसे रेडमी नोट 12s भी आपको मार्केट में देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी फिलहाल इसको एफसीसी साइड में देखने को मिला है। और यहाँ पर दोस्तों 67 वाट का चार्जर के साथ आपको 108 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर वगैरह देखने को मिलेगा। देखते हैं क्या कुछ होता है, मैं आपको आगे अपडेट देता रहूंगा। तो रेडमी नोट 12s भी आपको मार्केट में बहुत ही जल्द मिलने वाला है। नेक्स्ट फोन की बात करें गाइस तो यहाँ पर इन्फिनिक्स का हॉट सीरीज का स्मार्टफोन इन्फिनिक्स हॉट 30i के बारे में एक डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी चैनल पे है। 27 मार्च को लॉन्च कर रहा है इंडिया पे। उस मोबाइल का अनबॉक्सिंग लाने का मैं कोशिश करूंगा, अगर आप चाहिए तो भाई कमेंट करके बताना। बाकी इस फोन के बारे में अगर आप डेडिकेटेड मतलब सब कुछ जानना चाहते हो तो वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोड कर दिया है, 27 मार्च को लॉन्च कर रहा है। नेक्स्ट जो फोन आने वाला है दोस्तों ये भाई यहाँ पर आईटेल की तरफ से एक एंट्री लेवल का 8000 के अंदर प्राइस में आईटेल एक नए स्मार्टफोन को मार्केट में लॉन्च करने जा रहा है। और सुनने में आ रहा है ये पी सीरीज का कोई एक स्मार्टफोन होगा जहां पर छह हजार M H battery, H D plus resolution display मिल जाएगा। तो ओवरऑल यहाँ पर एक मतलब बैटरी के मामले में काफी अच्छा वाला फोन होने वाला है। देखते हैं क्या कुछ होता है। 8000 के अंदर ये फोन का प्राइस होगा और बहुत ही जल्द इसको लॉन्च भी किया जा रहा है क्योंकि ऑफिशियली टीजर आ चुका है, तो आप इसके लिए भी वेट कर सकते हो।
नेक्स्ट फोन की बात करें गाइस तो यहाँ पर गूगल की तरफ से पिक्सल 6 का सक्सेसर गूगल पिक्सल 7 ये भी मार्केट में आने वाला है, क्योंकि इसका जो फोटो है दोस्तों लाइव फोटो निकल के आ चुका है, जो कि आप देख सकते हो स्क्रीन में। और यहाँ पर दोस्तों सुनने में आ रहा है भाई इस फोन को लॉन्च किया जा रहा है टेंथ मई को, लेकिन जो ये डेट है भाई ये एक्सपेक्टेड डेट है भाई, ये ऑफिशियली कंफर्म तो नहीं हुआ है, लेकिन बहुत ही जल्द मार्केट में मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पर लाइव फोटो भी निकल के आ चुका है। देखते हैं क्या कुछ क्लियर होता है भाई पिक्सल सेवन ए में। नेक्स्ट फोन की बात करें गाइस तो यहाँ पर आपको मिलेगा आईक्यू की तरफ से Z7। जी हाँ, 21 तारीख को इसको लॉन्च किया जा रहा है इंडिया पे दोस्तों। और यहाँ पर एक फुल्ली लोडेड फोन होने वाला है, क्योंकि आपको भी पता है यहाँ पर डायमेंसिटी 920 का चिपसेट मिलेगा दोस्तों, जो कि एक काफी किलर फोन होने वाला है, काफी किलर गेमिंग आपको करवा के देगा। साथ में 44 वाट का चार्जर मिलेगा, आठ जीबी रैम, एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगा। और भी अदर क्या होगा वो मैं आपको आगे अपडेट दे दूंगा। इक्कीस तारीख इसका लॉन्च है और बीस हजार के अंदर इस मोबाइल का प्राइस होगा, ऐसा अभी सुनने को मिल रहा है। नेक्स्ट फोन की बात करें गाइस तो यहाँ पर वन प्लस की तरफ से नोट सी ई टू लाइट आया था ना, वैसे सी ई थ्री लाइट मतलब टू लाइट का सक्सेसर अब मार्केट में आ रहा है गाइस, क्योंकि इसका जो लॉन्च डेट है वो लीक्स होकर निकल के आ चुका है, जो कि मैं आपको बता देता हूं। यहां पर 4 अप्रैल, मतलब जो लीक्स होकर निकला है उस हिसाब से बता रहा हूं, 4 अप्रैल इसको ऑफिशियली लॉन्च किया जा सकता है। लेकिन इसी के साथ और जो दो फोन आने वाला है ना भाई सैमसंग की तरफ से, वो भाई काफी तबाही मचाएगा मार्केट में, क्योंकि दोस्तों सैमसंग का ये ए सीरीज का फोन है, Samsung A fifty four five G और ये थर्टी फोर फाइव जी। इसका दोस्तों ऑफिशियली टीजर तो भाई ऑफिशियल साइट में आ ही चुका है, लेकिन यहाँ पर इंडिया पे लॉन्च तो किया ही जा रहा है। और यहाँ पर जो फीचर्स वगैरह होगा इसके बारे में डेडिकेटेड वीडियो में बनाने ही वाला हूं, तो उसके लिए आप वेट करो। तो इसका वेट आप जरूर कर सकते हैं, क्योंकि सैमसंग का ए सीरीज का फोन भाई काफी किलर होता है। देखते हैं क्या कुछ होता है, प्राइस वगैरह सब कुछ मैं आपको अपडेट देता रहूंगा। बाकी सैमसंग का ये दोनों फोन भी आपको बहुत ही जल्द मार्केट में मिलने वाला है। नेक्स्ट फोन की बात करें गाइस तो यहाँ पर आ जाता है गाइस रेडमी का नोट 12 4G। जी हाँ, Redmi Note 12 4G का जो फीचर्स वगैरह है वो निकल के आ चुका है। और यहाँ पर दोस्तों जो फीचर्स होगा OLED डिस्प्ले के साथ 120 twenty hertz refresh rate, Qualcomm Snapdragon 680 का चिपसेट आपको देखने को मिलेगा, पांच हजार एमएच बैटरी, 33 वाट का चार्जर, 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा, 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, एंड्रॉइड 13 के साथ आपको देखने को मिलेगा। तो ये मुझे काफी अच्छा लगा। देखते हैं क्या बजट में और क्या प्राइस में इसको लॉन्च करता है भाई रेडमी, तो इसके लिए भी आप चाहे तो वेट कर सकते हो। नेक्स्ट फोन की बात करें गाइस तो रियलमी का एक नया स्मार्टफोन को ऑफिशियली इंडिया पे लॉन्च किया है। एक्चुअली ये नया नहीं है, रियलमी C33, लेकिन 2023 वाला वर्जन ही है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा चेंज हुआ है। जैसे कि पिछले जो फोन लॉन्च हुआ था चार जीबी चौसठ जीबी के साथ, लेकिन यहाँ पर एक सौ अट्ठाईस जीबी किया गया है, बस यही चेंज है, बाकी वही सारे सेम फीचर्स के साथ लॉन्च किया गया है। साढ़े दस हजार इसका प्राइस रखा है। नेक्स्ट फोन की बात करेगा तो यहाँ पर आपको वन प्लस का नोट 3, जी हाँ नोट सीरीज भाई काफी पॉपुलर होता है और नोट थ्री का भी भाई बहुत ही जल्द मतलब नजदीक आ चुका है, इंडिया पे लॉन्च किया जाएगा। और इसका जो फोटो है वो निकल के आ चुका है क्योंकि चाइना में इसका दूसरा नाम से लॉन्च किया गया है। तो बहुत ही जल्द इसको भी मार्केट में आपको देखने को मिल सकता है और इसका प्राइस देखते हैं क्या होता है, जो भी होगा मैं आपको आगे अपडेट दे दूंगा। बाकी दोस्तों यहाँ पर रियलमी का एक नया स्मार्टफोन को लॉन्च किया जा रहा है टेन सीरीज का, रियलमी टेन टी करके, और ये एक फाइव जी स्मार्टफोन है जिसका डिजाइन देखोगे तो भाई रियलमी नाइन आई जो फाइव जी है उसका जैसा ही है। और इसको फिलहाल आउट ऑफ इंडिया में लॉन्च किया जा रहा है, मतलब ये फोन वही फोन है जो इंडिया पे ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, लेकिन दूसरा कंट्री में दूसरा नाम से अभी लॉन्च किया जा रहा है। फिलहाल ये कुछ अपडेट था और ये सारे नए स्मार्टफोन आपको बहुत ही जल्द मार्केट में देखने को मिलेगा। इनमें से आपको कौन सा फोन का वेट करना है आप डिसाइड करो, कमेंट करके बताओ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो और हाँ, एक जबरदस्त अनबॉक्सिंग वीडियो चैनल पे आने वाला है तो उसके लिए भाई सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि उसको भाई मिस मत करना, बहुत ही मेहनत से आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।